प्रोग्रेशंस टॉपिक वैसे हमें क्लियरली नोन है। इस टॉपिक में प्रोग्रेशंस के जो क्वेश्चंस आईआईटी में आते हैं उसमें जहां मेन ब्लॉकेज आएगी वो आएगी टाइम की कंजम्पशन पे, तो उसको भी नोटिस करना और किसी क्वेश्चन की लैंग्वेज को देख के वरिड ना होना, उस लैंग्वेज को ब्रेक करने की करना, क्योंकि इस टॉपिक में syllabus वही है जो हमने स्कूल में करा हुआ है। तो चलो क्वेश्चन से शुरू करते हैं, ये अपने आप सॉल्व करो। बिल्कुल सिंपल सी टर्म थी अब इस क्वेश्चन में हमें, अब देखो सारी बातें हमें नोन है, बस वहां एग्जाम में अब मेन टास्क क्या है कि हमारा रिप्रेजेंटेशन बहुत तेज हो। हमें किसी ने बोला कि एक एपी के टू एन टर्म्स का सम, तो क्या करते हैं, simply number of terms by two, twice the first term plus number of terms minus one into common difference. तो डायरेक्टली हमने बना लिया number of terms by two, twice the first term मतलब two a plus two n minus one into d, ये हमें नोन था, ये हमें गिवन था कि बराबर है एक्स के। अब हमें अलग से गिवन था कि जो sum of next n terms हैं, अब sum of next n terms को बोल पाने के बहुत सारे तरीके थे। या तो हम लोग क्या करते कि नेक्स्ट एन टर्म्स की जो फर्स्ट टर्म थी वो ले लेते शुरू से आने वाली two n plus one term, देखो इसको भी नोटिस करना। या फिर सिंपली सोचें कि शुरू की थ्री एन टर्म्स का सम कितना हो गया, पहली टू एन टर्म्स का एक्स है, बाद की एन टर्म्स का अगर वाई है तो शुरू की थ्री एन टर्म्स का सम बना लेते हो, वो कितना बन गया एक्स प्लस वाई, वो बन गया number of terms by two twice the first term plus number of terms minus one into common difference. अब ये बनाने के बाद अब हमारा क्लियर कट टारगेट क्या था कि हम यहां पे किसी तरीके से डी निकालने की करें। तो अब डी निकालने के लिए क्या करते हो, तो सिंपल सा पैटर्न था। अगर एक बात नोटिस करो तो x बराबर था टू एन बाई टू, तो टू और टू तो खैर चलो हो गया आपस में कैंसिल। तो दिखता है कि जो x बाय एन था, जो x बाय एन था वो था two a plus two n minus one into d, जबकि जो अब यहां से सिंपली हमें ये मिल गया two times of x plus y by three n, simply ये बराबर हो जाएगा two times of x plus y by three n, ये बराबर हो जाता इस एक्सप्रेशन के। सिंपली हमने, हमें इतनी सी बात समझ में आई कि बाय थ्री एन ये बराबर हो जाता two a plus three n minus one into d का। ये टर्म बनाने के बाद अब अगर हम लोग सिंपली इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दें तो ये टू ए और ये टू ए आपस में कैंसिल हो जाते, डायरेक्टली हमें एन में टर्म, डी में टर्म मिल जाती। तो डायरेक्टली वो आ जाता है एक्स बाय एन, मतलब simply two times of x plus y upon three n minus x by n, वहां से three n minus one d और यहाँ से two n minus one d cancel होके वो बन गया एन डी, वहां से डायरेक्टली डी आ गया। तो सिंपल सा लॉजिक था डी को ऑब्टेन करने का, पर हम लोग ऐसे ऐसे बोल सकते थे। तो एक सिंपल सा तरीका हमने लगाया कि टू ए वाली टर्म को कैंसिल करा दो, उसके बाद इसका सॉल्यूशन एक्चुअली बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड था। पर चलो बेसिक सा सवाल था, हमसे राइट होना चाहिए था। अब नेक्स्ट करो।
इस क्वेश्चन में अब कंप्लीट स्किल क्या था कि हम यहाँ पे अगर हमसे कहा गया कि the sum of first five terms अगर बना दो, तो सारा स्किल क्या था कि पहले हमें x तो बताओ। तो इस क्वेश्चन में अब ट्रिक क्या थी कि अब यहाँ पे इस मॉडुलस को ब्रेक कैसे करें। तो हमें दिखा कि थ्री एक्स माइनस वन का मॉड है, एक्स माइनस थ्री का मॉड है। तो इस क्वेश्चन में हमें समझना चाहिए था कि हमें केसेस बनाने चाहिए। अगर मान लो हम अपनी तरफ से ये डिसाइड कर लें कि x वन बाई थ्री से कम है, तो अगर x वन बाई थ्री से कम होता तो ये ब्रैकेट भी नेगेटिव, ये ब्रैकेट भी नेगेटिव, ये बन गया वन माइनस थ्री एक्स, ये बन गया थ्री माइनस एक्स। तो अगर ये तीनों अगर एपी में है तो बीच वाले का डबल सिंपली ये बन गया सिक्स, बीच वाले का डबल सिक्स बराबर हो गया one minus three x plus three minus x के। वहां से हमने एक्स ऑब्टेन करा, वो आया minus one by two. X one by three से कम है तो minus one by two value हमें समझ में आया कि वैलिड है, हो सकता है एक्स ये, तो हमने एक्स को माइनस वन बाई टू डाल दिया, टर्म्स बन गई five by two, three, seven by two, four और नाइन बाई टू, उनका सम निकाला that is thirty five by two. तो एक ऑप्शन तो ये बना, सम कितना आ गया थर्टी फाइव बाई टू, पर इस केस में हमें वो ऑप्शन में नहीं गिवन था, अगर गिवन होता तो ये ऑप्शन भी करेक्ट होता। सेकंड हमने केस लिया कि अगर x वन बाई थ्री और थ्री के बीच में हो तो उस केस में ये ब्रैकेट हो जाता पॉजिटिव, थ्री एक्स माइनस वन का मॉडुलस, मॉडुलस हटाने में क्या बन जाता, अकेला थ्री एक्स माइनस वन, लेकिन सेकंड ब्रैकेट बन जाता थ्री माइनस एक्स, क्योंकि मॉडुलस के बाहर आंसर पॉजिटिव आता है। तो सेकंड केस में हमने सिंपली जब इसको बिल्कुल सेम तरीके से सॉल्व करा तो सिक्स बराबर हो गया simply three x minus one plus x minus three, वहां से एक्स की वैल्यू टू आ गई। तो एक्स की वैल्यू टू आने पे हमने टर्म्स ऑब्टेन करी, उसका सम आ गया फाइव। फाइव यहाँ पे अब की बार ऑप्शन में था, इसलिए ये पॉसिबल आंसर बना। तीसरा हमने केस बनाया कि अगर कहीं x तीन से बड़ा होता तो x को तीन से बड़ा लिए जाने पे x का आंसर आ रहा है five by two, which is rejected, क्योंकि हमने शुरू में ही बोला था कि x थ्री से बड़ा होना चाहिए। तो इस केस में अभी यहाँ पे जो, जो हमें ऑप्शन में आंसर गिवन था वो यहाँ पे वन बाई थ्री से थ्री के कॉरस्पॉन्डिंग था, लेकिन अगर ये क्वेश्चन वन और मोर देन वन ऑप्शंस का होता और उसमें थर्टी फाइव बाई टू ऑप्शन भी अगर होता तो हम उसको भी मार्क करते। तो इस क्वेश्चन में नोटिस करो कि मेन ट्रबल क्या थी, ये मॉडुलस वाला पार्ट, और इसमें भी कोई स्किल नहीं था, पर हमें बिल्कुल इसको ऐसे बोलना चाहिए था। अब नेक्स्ट करो, था ये क्वेश्चन भी बिल्कुल बेसिक सा, पर देखो हमने इसमें इस क्वेश्चन में ट्रिग्नोमेट्री का हमारा नोन पॉइंट इन्वॉल्व हो गया। हमने अगर याद करो तो प्लस वन में ऐसे क्वेश्चंस देखे होते हैं, tan 80, tan 70, tan 10 को लिंक कैसे करेंगे, डायरेक्टली tan 80 को तोड़ लेंगे tan 70 प्लस 10 में। अब ये हमें नोन है tan A plus tan B upon one minus tan A tan B। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करा, यहीं पे सारी अंडरस्टैंडिंग है इसकी, इसी पॉइंट को बस हमने रिकॉल करना था। हमें क्लियरिटी है कि जो tan 80 डिग्रीज है वो tan 10 डिग्री का रेसिप्रोकल है। tan 10 डिग्री क्या हो गया, cot 80 degrees, cot 80 tan 80 multiply होके वैनिश हो गए। हमें टर्म मिल गई कि tan 80 माइनस tan 70 बराबर है tan 70 प्लस tan 10 के। तो अब अगर हमने इन टर्म्स को देखना है तो अब नोटिस करो कि अगर ये तीनों एपी में है तो इन दोनों का डिफरेंस और इन दोनों का डिफरेंस सेम होना चाहिए। तो हमने उस बात को यहाँ पे देखा तो वो बन पा रहा था। नोटिस करो tan 80 minus tan 70 minus tan 10 इसे बराबर होना चाहिए इन दोनों का डिफरेंस, that is tan 70 का। तो अगर हम इस tan 10 को अगर अगर इस तरफ ले आए तो tan 80 minus tan 70 minus tan 10 बराबर बराबर आ रहा है tan 70 का। तो हमें दिखा कि ये टर्म्स तीनों कैसी आ गई एपी में। कैसे पता करा? जैसे ही हमने ये रिलेशन बनाया हमें दिख गया कि ये एग्जैक्टली वही टर्म बन गई जो हमसे कही गई है कि चेक करो कि एपी में है कि नहीं। हमने सिंपली सोचा कि ये ए है, ये बी एंड this is C. हमने A minus B, B minus C देखा कि क्या वो इक्वल आ रहा है, तो हमें दिखा कि वो इक्वल आ पा रहा है। तो it was again a basic question, पर देखो इसका यूज किस तरीके से हमने करा। अब नेक्स्ट करो।